जैसा आप सभी जानते हैं, शिव पुराण के अनुसार बारह ज्योतिर्लिंग हैं, जिसमें से पांचवा स्थान kedarnath का है, जिसे केदारेश्वर भी कहा जाता है। ये तीर्थ स्थल चार धामों में से एक है। ये उत्तराखंड राज्य में स्थित है, जिसके पश्चिम में मंदाकिनी नदी बहती है। उत्तराखंड के चार धाम गंगोत्री, यमुनोत्री, बद्रीनाथ और kedarnath हैं, जिसमें से kedarnath का महत्व बहुत ज़्यादा है। ये पावन तीर्थ स्थल मनमोहक घाटियों के बीच से में घिरा हुआ है। मैं रितेश गुप्ता आपका स्वागत करता हूं Dream Talents के एक और नए एजुकेशनल वीडियो में। और आज हम बात करेंगे बारह ज्योतिर्लिंगों में से पांचवें स्थान पर kedarnath ज्योतिर्लिंग की, और जानेंगे कि kedarnath ज्योतिर्लिंग का आकार बैल की पीठ के समान क्यों है, kedarnath में स्थित भैरव बाबा का मंदिर की मान्यता क्यों है, क्यों भैरव बाबा की पूजा के बाद ही मंदिर के कपाट बंद या खोले जाते हैं, नर और नारायण ऋषि का kedarnath से क्या संबंध है, आदि शंकराचार्य का kedarnath से क्या संबंध है, क्यों दिवाली के अगले दिन ही बंद कर दिए जाते हैं मंदिर के द्वार। तो एक बार स्वागत करता हूं आपका फिर से Dream Talents के एजुकेशनल वीडियो में, और आपसे अनुरोध करता हूं कि जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले बाकी के ज्योतिर्लिंगों के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। बारह ज्योतिर्लिंगों में से kedarnath धाम की मान्यता सबसे ज़्यादा मानी जाती है। ये शिवलिंग एक बैल की पीठ के आकार का है। ऐसा माना जाता है कि इस ज्योतिर्लिंग के मंदिर का निर्माण महाभारत के युद्ध की समाप्ति के बाद हुआ था। महाभारत के युद्ध के विजय प्राप्त करने के बाद पांडव भाइयों की हत्या के पाप से मुक्त होने के लिए भगवान शिव का आशीर्वाद पाना चाहते थे, लेकिन भगवान शिव उन लोगों से बहुत ज़्यादा रुष्ट थे, इसलिए भगवान शिव ने अंतर्ध्यान होकर kedarnath में बसने का निर्णय लिया। पांडव उनके पीछे पीछे kedarnath धाम तक पहुंच के भगवान शिव ने तब तक एक बैल का रूप धारण कर लिया था और वह अन्य पशुओं के साथ जाकर मिल गए। पर भीम ने अपना विशाल रूप धारण कर दोनों पहाड़ों के बीच अपने पांव फैला दिए। सारे पशु भीम के पांव के नीचे से निकल गए। लेकिन भगवान शिव जो तीनों लोकों के स्वामी हैं, उन्हें भीम के पांव के नीचे से निकलना स्वीकार नहीं था। इसलिए उन्होंने अंतर्ध्यान होकर भूमि में समाने की कोशिश की, लेकिन भीम ने उस बैल की पीठ को बहुत जोर से पकड़ लिया। भगवान shankar पांडवों की भक्ति से और दृढ़ संकल्प से प्रसन्न हो गए और उन्होंने तत्काल दर्शन देकर पांडवों को पाप मुक्त कर दिया। उसी समय से भगवान shankar बैल की पीठ की आकृति में पिंडी के रूप में श्री kedarnath धाम के रूप में पूजे जाते हैं। पुराण कथा के अनुसार हिमालय के केदार पर भगवान विष्णु के अवतार महातेजस्वी नारायण और नर ऋषि ने तपस्या की थी और उनकी आराधना से प्रसन्न होकर भगवान shankar प्रकट हुए और उन्होंने ज्योतिर्लिंग के रूप में सदा वास करने का वरदान उन दोनों को दिया था। ये मंदिर वास्तुकला पर आधारित है। ऐसी मान्यता है कि यदि केवल बद्रीनाथ की आप यात्रा करते हैं और kedarnath के दर्शन किए बिना वापस आ जाते हैं तो आपकी यात्रा अधूरी रह जाती है। kedarnath ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने के साथ साथ नर और नारायण के दर्शन करना भी ज़रूरी है। मंदिर के पीछे एक कुंड है जिसे अमृत कुंड कहा जाता है, जिसका जल पीने से लोगों के रोग ठीक हो जाते हैं। मुख्य मंदिर की बाईं तरफ के किनारे पर एक शिव भगवान की मूर्ति है और मुख्य मंदिर के से आधा किलोमीटर दूर भैरव बाबा जी का मंदिर है। ऐसा कहा जाता है कि जब मंदिर के कपाट बंद रहते हैं तब भैरव जी मंदिर की रक्षा करते हैं। kedarnath आने वाले भक्त अक्सर केदार की ही पूजा अर्चना करते हैं, लेकिन अधिकांश भक्तों को ये पता नहीं है कि kedarnath बाबा की पूजा अर्चना से पहले kedarnath के क्षेत्र रक्षक भैरवनाथ की पूजा का विधान है। kedarnath धाम से आधा किलोमीटर की दूरी पर स्थित भैरव बाबा के कपाट जब तक नहीं खुलते तब तक kedarnath बाबा की आरती नहीं होती है, ना ही भोग लगता है। जब kedarnath धाम के कपाट बंद होते हैं और kedarnath में कोई नहीं होता है तो भाव भैरव बाबा ही संपूर्ण केदार नगरी के रक्षा करते हैं।
बता दें कि kedarnath मंदिर के आधा किलोमीटर की दूरी पर प्रसिद्ध भैरवनाथ का मंदिर स्थित है। kedarnath जाने वाले अधिकांश श्रद्धालु भैरवनाथ मंदिर के दर्शन के लिए ज़रूर जाते हैं। kedarnath भगवान की अर्चना पूजा से पहले भगवान भैरवनाथ की पूजा का विधान है। भगवान kedarnath के शीतकालीन गद्दी स्थल ओंकारेश्वर मंदिर उरी मठ से जब बाबा kedarnath की पंचमुखी चल विग्रह उत्साह डोली kedarnath के लिए रवाना होती है तो उससे एक दिन पूर्व भगवान भैरवनाथ की पूजा अर्चना की जाती है। भगवान केदार की डोली के kedarnath पहुँचने के बाद मंदिर के कपाट तो खोले जाते हैं, लेकिन kedarnath की आरती और भोग तब तक नहीं लगाया जाता जब तक भैरवनाथ के कपाट ना खोले जाएँ। और भैरवनाथ भगवान के कपाट सिर्फ मंगलवार और फिर शनिवार को ही खोले जाते हैं। kedarnath के प्रमुख पुजारी की ओर से ही भैरवनाथ की पूजा अर्चना की जाती है। जब भैरव बाबा भगवान के कपाट खोले जाते हैं, उसके बाद ही भगवान kedarnath की आरती, श्रृंगार और भोग लगाया जाता है। इसके अलावा kedarnath धाम के कपाट बंद करने से पहले भगवान भैरवनाथ के कपाट बंद किए जाते हैं। kedarnath के क्षेत्र रक्षक भैरवनाथ का कोई मंदिर नहीं है। ये यहाँ पर खुले आसमान में भगवान की मूर्त और शिल्प शिला स्थापित है। मंदिर के अंदर पहले हॉल में पांच पांडव, भगवान कृष्ण, भगवान shiv के वाहन नंदी, भगवान shiv के संरक्षक वीरभद्र, द्रौपदी और कई अन्य देवी देवताओं की मूर्तियां हैं। इस तीर्थ स्थल का यात्रा करना बहुत ही कठिन है क्योंकि ये पहाड़ों से घिरा हुआ है और मौसम कभी-कभी प्रतिकूल हो जाता है। 2013 में इस क्षेत्र में बाढ़ आने की वजह से ये क्षेत्र पूरा प्रभावित हो गया था, लेकिन मंदिर का हिस्सा, अंदर का हिस्सा और मूर्तियां बिल्कुल सुरक्षित थी, जो किसी चमत्कार से कम नहीं है। ये तीर्थ स्थल अपने आप में एक अद्भुत स्थान है। kedarnath ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने मात्र से ही भक्तगणों के संकट दूर हो जाते हैं।
मौसम के बदलाव की वजह से ये मंदिर अक्षय तृतीया, जो अप्रैल महीने के अंत में आता है, से लेकर कार्तिक पूर्णिमा, जो नवंबर तक आती है, तक खुले रहते हैं। ऐसा कहा जाता है कि ये मंदिर पांडवों द्वारा निर्मित करवाया गया था और इसका पुनर्निर्माण आदि शंकराचार्य ने करवाया था। आदि शंकराचार्य का जन्म आठवीं शताब्दी में केरल राज्य में हुआ था। उनके द्वारा हिंदू धर्म का पुनर् उत्थान किया गया था और संपूर्ण भारतवर्ष में उन्होंने पैदल यात्रा की थी। आदि शंकराचार्य ने भारत की चारों दिशाओं में चार धामों की स्थापना की थी। संपूर्ण भारतवर्ष की यात्रा और चार धामों की स्थापना करने के पश्चात अपने अंतिम समय में आदि शंकराचार्य kedarnath आए थे। वहाँ उन्होंने kedarnath मंदिर का पुनर्निर्माण करवाया और मंदिर के ठीक पीछे बत्तीस वर्ष की आयु में समाधि ले ली थी। आदि शंकराचार्य ने अल्प आयु में ही अपने शरीर का त्याग कर मोक्ष को प्राप्त कर लिया था। उन्हें अंतिम बार उनके शिष्यों के द्वारा kedarnath मंदिर के आसपास घूमते हुए और मंदिर के पीछे पीछे ध्यान लगाते हुए देखा था। इसके बाद उन्हें कभी नहीं देखा गया। आदि शंकराचार्य ने kedarnath मंदिर के पीछे लगभग 20 मीटर की दूरी पर अपने प्राण त्यागे थे, जहां उनके भक्तों ने उन्हें समर्पित समाधि का निर्माण करवाया था। एक शोध में ये बात सामने आई है कि तेरहवीं शताब्दी से लेकर सतारहवीं शताब्दी तक kedarnath का ये पूरा क्षेत्र बर्फ से डूब गया था। उस समय kedarnath मंदिर और आदि शंकराचार्य की समाधि स्थल 400 वर्ष तक बर्फ में डूबे रहे थे। उसके बाद सतारहवीं शताब्दी में जब बर्फ हटाई गई तब मंदिर और समाधि दोनों पुनर् वैसे ही दिखे। इसे kedarnath का एक चमत्कार ही कहा जाएगा। वर्ष 2013 में kedarnath में आई भीषण प्राकृतिक आपदा के बारे में हर कोई जानता है। इस प्राकृतिक आपदा में लगभग दस हजार से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हो गई थी। इसी आपदा में kedarnath मंदिर बिल्कुल सुरक्षित रहा, लेकिन आदि शंकराचार्य की समाधि पूरी तरह से नष्ट हो गई थी। इसे भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने पुनर्निर्माण करवाया।
आशा करते हैं आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताइएगा कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, ताकि हम इसमें आने वाले और ज्योतिर्लिंगों के बारे में जब वीडियो बनाएं तो उसमें और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट कर सकें। धन्यवाद।